तो फ्रेंड्स वेल्केम बैक तो माई यूट्यूब चैनल लेंज साइंस आज की वीडियो में हम एक्ससाइज सॉल्व करेंगे पिछले फाइफ पार्ट में हमने चैप्टर को एक्स्प्लेंड किया तो जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आप वहां ज लूब नमर वन है विच फिप्श फैबस इस दो मैं चैमल वूल अंसरे मारा दसॉफ अंडर को यानि बीवर सेटने इन विच अफ फॉलिंग इस वह एंद शीप रियर शेप्र एंसरे मारा अल अफ टीस ओक तर्दे देम शोंस फूल इस अंसरे मारा शेप्र एंसरे मारा श पीडर आंसरे मारा मलबेरी ओके फेंड्स अब अब आते हैं हम सेकेंड अमर पर जिसमें हमारा फिल इन द ब्लैंक्स प्स अफस्ति हमारा प्ली एक्षम अग़्ली क्यंदा था अंमल इसका आंसरे मारा हीर अगि seconde amara the dash gives the best quality wool so hama ra answer he bacterian camel okay thirde amara the fiber obtained from dash is called mohair answer amara angora gold a fourth amara a larva transform into an uh pupa okay ah into a pupa fifth amara da dash और प्लेस टो लुजन दासिल फ्लामेंन्स आंसर है हमारा को चुछ फिरिंट्स में आपको ये इस वजह से नहीं समझा रहे हूं क्योंकि मैंने ऑलटी चैप्टर्स में टोटल पूरा अच्छे से एक्स्प्लेंट कर दिया है वीडियो ज्यादा लंबी हो जाती है इसमें आपको नहीं समझा रही हूं आपको अगर समझना है और अच्छे से पढ़ना है तो आप जाए और जाकर के पूरे चैप्टर को पढ़ लें उसके बाद आकर के एक्सिसाइस को सॉल्व करें इसके बारे में आपको बता देती हूं कि इंडिया में वैसे स्टेट के बारे में बताइए जहां पर की शीप को पाला जाता है हमारा आंसर है हीमाचल परदीश और सिककिम उगे सैकी ओने मस ओफ डेकाइप डेट कीव अस वूल कि कैमिल फैमली के वैसे अनिमा जो हमें वूल देते वो कौन-कौन से हैं तो इसका आंसर है हमारा चुके हाँ पर टूहीं ऑप्शन से हैं सो हम टूहीं ओप्शन को वोफिल करेंगे बेक्टिरियन कैमेल और अल्पाका तर्ड हमारा गोर्ट जो जो कि हमें अच्छी क्वालिटी की वूल देते हैं वो कौन-कौन से तो आंस्व Хण कैश्मेरा गोट्ट और अंगोरा गोट्ट फोर्थ है नहीं हमारा Wool-Producing Countries कि वैसी Countries जो कि Wool को प्रोड़्यूस करती है वो कौन-कौन सी है तो आंसर है हमारा । औस्ट्रीलिया एंड साउथ अमЕरिका फिफ्थ है हमारा टाइप्स अफ्सिल और आंसर है हमारा कोसा एंड मोगा अब यहां पर इसका second part, write one word for the following, यानि आपको एक ही word में इसका answer देना है First one है, the process of removing fleas from an animal, कि एक animal से hairs को remove करने के process को, hairs को उसके body से अलग करने के process को क्या बोलते हैं, तो answer है हमारा sharing, second है, the process of removing dirt, dust and grease from shared hair, कि जो हमने hair को जो remove किया हुआ है, उस removal hair से जो dust, dirt को, गंदगी को और grease केते हैं, चिकनाई को यानि या लसलसा पंज जिसको बोलते हैं, जो animal's की body में हो जाता है, तो उसको जो remove करते हैं, हटाते हैं, उस process को क्या बोलते हैं, तो उस process को बोलते हैं, हम scoring, okay, third हमार yearing of silkworm for silk production, कि silk production के लिए, जो silkworm का पाला जाता है, उसको क्या बोलते हैं, तो उसका answer है हमारा sericulture, fourth हमारा the pupal stage in a moth life cycle, यानि कि जो moth की life cycle होती है, उसका जो pupal stage होता है, उसको क्या बोलते हैं, तो उसका answer है हमारा cocoon, okay, fifth हमारा the process of taking out flammets from the cocoons, the process of taking out flammets, yes, cocoons के अंदर से flammets को बाहर निकाल देना, या उसको taking out बाहर कर देना, उसको उस process को क्या बोलते हैं, तो उस process को बोलते हैं, okay, friends, तो आज हमने A और B पार्ट solve किया, और अगले C पार्ट है, C और D पार्ट, यानि कि short answer questions और long answer questions, इसको हम अपने computer की स्क्रीन पर solve करेंगे, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए, Assalamualaikum, और हाँ से पहले मैं आपको यह बोलना चाहूंगे, कि अगर आप हमारे चैनल पर new हैं, तो हमारे चैनल को like कीजे, subscribe कीजे, अपने दोस्तों के साथ share कीजे, और आपको अगर कोई problem है, यह जगिस वेरी मुच।